ओम श्यान्ती, आज है 24 जन्वरी 2022 के इश्वरिय महवाक्य, पहले सुनते हैं मुरली की मुख्य पोइंट्स, बाब ने कहा अपने को आत्मा समझ, तुम्हें एक बाप को याद करना है, बाकी मुख से शिवशिव नहीं बोलना है, ऐसे शिवशिव जपने से विकर्म थोड़ ही विनाश होंगे, बाप तो बहुत अच्छी रिती समझा रहे हैं, तुम हीरे जैसे बनने का पुरुशार्त करते रहों, हर एक को अपना ख्याल करना चाहिए, अपने से पूछना है, हम हीरे जैसा बने हैं, कोई तो अक के फूल है, कोई गुलाब के फूल भी है, जो पैरों में देह अभीमान की कडियां पड़ी हैं, वह देही अभीमानी बन नहीं सकते, उन पर तरस पड़ता है, सर्विस के लिए तो चमतकारी बुद्धी चाहिए, सर्विस का बहुत शोक रखना चाहिए, जो गंगा सनान करने जाते हैं, उन्हें अच्छी रिती समझाओ कि पानी में सनान करने से पावन नहीं बनेंगे, बलकि योग अगनी से पावन बनेंगे, आगे कहा जगह जगह पर सर्विस करनी है, यह एक ही पॉइंट मुख्य है, जो सबको समझानी है, सेकंड में मुक्ती जीवन मुक्ती कैसे मिलती है, और लास्ट में बाबा नहीं कहा तुम्हें अंधों की लाठी बनना है, दुखियों को रास्ता बताना चाहिए, सब को सुजाग करने के लिए छोटे-छोटे परचे, सब भाशाओं में छपे हुए होने चाहिए, लेकिन जिनको सर्विस का शोक नहीं है और नाही ग्यान का नशा है, तो उन्हें यह ध्यान मे आएगा ही नहीं कि कैसे सर्विस करें, और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से, मुरली का सार, मीठे बच्चे, 21 जनमों के लिए, सदा सुखी बनने के लिए, इस थोड़े समय में देही अभिमानी बनने की आदत डालू, प्रश्न, दैवी राजधानी स्थापन करन के लिए, हर एक को कौन सा शोक होना चाहिए, उत्तर सर्विस का, ज्यान रतनों का दान कैसे करें, यह शोक रखो, तुम्हारी यह मिशन है, पतितों को पावन बनाने की, इसलिए बच्चों को राजाई की वृधी करने के लिए, खूब सर्विस करने हैं, जहां भी मेले लगते हैं, लोग स्नान करने जाते हैं, वहां पर्चे छपा कर बाटने हैं, धिंडोरा पिटुआना है, गीत, तुम्हें पाके हमने जहां पालिया है, जमी तो जमी, आस्मा पालिया है, ओम शान्ती निराकार शुबाबा बैठ कर बच्चों को समझाते हैं कि बच्चे देही अभिमानी भव, अपने को आत्मा समझो और बाब को याद करो, हम आत्मा है, हमको बाब पढ़ाते हैं, बाबने समझाया है, संसकार सब आत्मा में ही रहते हैं, जब माया रावन का राज्य होता है अथ्वा भक्ती मार्ग शुरू होता है तो देह अभीमानी बन जाते हैं फिर जब भक्ती मार्ग का अंत होता है तो बाप आकर बच्चों को कहते हैं अब देही अभीमानी बनो तुमने जो जब तप दान पुन्यादी किये हैं उनसे कुछ भी फाइदा नहीं मिला पांच विकार तुम्हारे में प्रवेश होने से तुम देह अभिमानी बन पड़े हो रावण ही तुमको देह अभिमानी बनाते हैं वास्तों में असल तुम देही अभिमाने थे फिर से अभी यह प्रेक्टिस कराई जाती है कि अपने को आत्मा समझो यह पुराना शरीर छोड हमको नया जाकर लेना है सत्यूग में यह पांच विकार होते नहीं है देवी देवता जिनको स्रेश्ट पावन कहा जाता है वह सदेव आत्म अभिमानी होने के कारण 21 जनम सदा सुखी रहते हैं फिर जब रावन राज्य होता है तो तुम बदलकर देह अभिमानी बन जाते हो इनको सॉल कॉंसिस और उनको बोड़ी कॉंसिस कहा जाता है निराकारी दुनिया में तो बोड़ी कॉंसिस और सॉल कॉंसिस का प्रशन ही नहीं उठता है वह तो है ही साइलेंस वर्ड यह संसकार इस संगम युग पर ही होते हैं तुमको देह अभिमानी से देही अभिमानी बनाया जाता है सत्युग में तुम देही अभिमानी होने के कारण दुख नहीं उठाते हो क्योंकि knowledge है कि हम आत्मा है यहां तो सब अपने को देह समझते हैं बाप आकर समझाते हैं बच्चे अब देही अभिमानी बनो तो विकर्म विनाश होंगे फिर तुम विकर्मा जीत बन जाते हो शरीर भी है राज्य भी करते हो तो आत्म अभिमानी हो यह जो तुमको शिक्षा मिलती है इससे तुम आत्म अभिमानी बन जाते हो सदेव सुखी रहते हो सौल कौंसेस होने से ही तुम्हारे विकर्म विनाश होते हैं इसलिए बाबा समझाते हैं मुझे याद करते रहो तो विकर्म विनाश होंगे वह गंगा सनान जाकर करते हैं प्रन्तु वह कोई पतित पावनी तो है नहीं ना योग अगनी है जिससे विकर्म भस्म हो ऐसे ऐसे मौके पर तुम बच्चों को सर्विस करने का चांस मिलता है जैसा समय वैसी सर्विस कितने ढेर मनुष्य सनान करने जाते होंगे कुम्ब के मेले पर सब जगह सनान करते हैं कोई सागर पर कोई नदी में भी जाते हैं तो सब को बाटने के लिए कितने परचे छपाने पड़े खूब बाटने चाहिए पॉइंट ही सिर्फ यह हो बहनों भाईयों विचार करो पतित पावन ग्यान सागर और उनसे निकली हुई ग्यान नदियों दवारा तुम पावन बन सकते हो वह इस पानी के सागर और नदियों से तुम पावन बन सकते हो इस पहेली को हल किया तो सेकिन में तुम जीवन मुक्ती पा सकते हो राज्य भाग्ये का वर्सा भी पा सकते हो ऐसे ऐसे परचे हर एक सेंटर छपा ले नदियां तो सब जगे हैं नदियां निकलती हैं बहुत दूर से नदियां तो जहां तहां बहुत हैं फिर क्यों कहते कि इसी ही नदी में सनान करने से पावन होंगे, खास एक जगहे पर इतना खर्चा कर तकलीफ करके क्यों जाते हैं, ऐसे तो नहीं एक दिन सनान करने से पावन हो जाएंगे, सनान तो जनम जनमांतर करते हैं, सत्युग में भी सनान करते हैं, और वहां तो है ही पावन, यहां तो कितनी तकलीफ लेकर जाते हैं सनान करने तो उन्हों को समझाना है अंधों की लाठी बनना है सुजाग करना है पतित पावन आकर पावन बनाते हैं तो दुखियों को रास्ता बताना चाहिए ये चोटे-चोटे परचे सब भाशाओं में छपे हुए होने चाहिए लाख दुल चपाने चाहिए जिनों की बुद्धी में ग्यान का नशा चढ़ा हुआ है उनों की बुद्धी काम करेगी यह चित्र दो तिन लाख सभी भाशाओं में होने चाहिए जगे जगे पर सर्विस करनी है एक ही पॉइंट मुख्य है आकर समझो कि सेकिंड में मुक्ती जीवन मुक त्रीमूर्ती के चित्र पर संझाना चाहिए कि ब्रह्मा दवारा स्थापना जरूर होने है दिन प्रतिदिन मनुष्य समझ से जाएंगे कि बरोबर विनाश सो सामने खड़ा है यह जगडे आदी बढ़ते ही जाएंगे मिलकियत के उपर भी कितना जंजट चलता है फिर नह समझेंगे बरोबर यह तो पहले भी हुआ था तो तुम बच्चों को अच्छी रिती समझाना चाहिए कि क्या पानी में स्नान करने से मनुष्य पतित से पावन बनेंगे वो योग अगनी से पावन बनेंगे भगवान वाज मुझे याद करने से ही तुम्हारे विकर्म विन जहां जहां भी तुम्हारे सेंटर्स हैं तो विशेस मौके पर ऐसे पर्चे निकालने चाहिए मेले भी बहुत लगते हैं जिसमें धेर मनुष्य जाते हैं प्रंतु समझेंगे कोई मुश्किल ही पर्चे बाटने के लिए भी बहुत चाहिए जो फिर समझा सके ऐसी जगें ख जान रत्न सर्विस का बहुत शोक रखना है हम अपनी दैवी बादशाही सापन करते हैं न यह है ही मनुष्य को देवता अथ्वा पतित को पावन बनाने की मिशन यह भी तुम लिख सकते हो कि बापने समझाया है मन मना भव पतित पावन बेहद के बाप को याद करो तो वि कर्म विनाश हो जाएंगे यात्रा की पोइंट भी तुम बच्चों को बार बार समझायी जाती है बाप को बार बार याद करो सिमर सिमर सुख पाओ कले कलेश मिटे सब तन के अर्थात तुम एवर हेल्दी बन जाएंगे बापने मंत्र दिया है कि मुझे सिमरो अर्थात य शिव शिव कहे माला जबते हैं, वास्तों में हैं रुद्र माला, शिव और साली गराम, उपर में है शिव, बाकी हैं छोटे-छोटे दाने, अर्ठात आत्मा एं. आत्मा इतनी चोटी बिंदी है कालेदानों की भी माला होती है तो शिव की माला भी बनी हुई है आत्मा को अपने बाप को याद करना है बाकी मुख से शिव-शिव बोलना नहीं है शिव-शिव कहने से फिर बुद्धी योग माला तरफ चला जाता है अर्थ तो कोई समझ से शिव शिव जपने से विकर्म थोड़े ही विनाश होंगे माला फिरने वालों के पास यह ग्यान नहीं है कि विकर्म तब विनाश होते हैं जब संगम पर डारेक्ट शिव बाबा आकर मंत्र देते हैं कि मामे कम याद करो बाकी तो कोई कितना भी बैठ शिव शिव कहे विकर्म विनाश नहीं होंगे काशी में भी जाकर कहते हैं तो शिव काशी शिव काशी कहते रहते हैं कहते हैं काशी में शिव का प्रभाव है शिव के मंदिर तो बहुत आलिशान बने हुए हैं यह सब हैं भक्ति मार्ग की सामगरी। तुम समझा सकते हो कि बेहद का बाप कहते हैं मेरे साथ योग लगाने से ही तुम पावन बनेंगे। बच्चों को सर्विस का शोक होना चाहिए। बाप कहते हैं मुझे पतितों को पावन बनाना है। तुम बच्चे भी पावन बनाने की सर्विस करो। परचे ले जाकर समझाओ। बोलो इनको अच्छी रिती पढ़ो। मौत तो सामने खड़ा है। यह दुख धाम है। अब ग्यान सनान एक ही बार करने से सेकेंड में जीवन मुक्ती मिलती है। फिर नदियों में सनान करने भटकने की क्या दरकार है। हमको सेकेंड में जीवन मुक्ती मिलती हैं तब धिंडोरा पिटवाते हैं। नहीं तो कोई थोड़े ही ऐसे परचे छपवा सकते हैं, बच्चों को सर्विस का बहुत शोख होना चाहिए, पहलियां भी जो बनवाई हैं वे सर्विस के लिए हैं, बहुत हैं जिनको सर्विस का शोख नहीं है, ध्यान में ही नहीं आता है कि कैसे सर्विस करें, इसमें बड नहीं सकते हैं समझा जाता है यह क्या जाकर पदपाएंगे तरस पढ़ता है सब सेंटर्स में देखा जाता है कौन-कौन पुरुषार्त में तीखे जा रहे हैं कोई तो अक के फूल भी हैं कोई गुलाब के फूल भी हैं। हम फलाने फूल हैं, हम बाबा की सर्विस नहीं करतें, तो समझना चाहिए हम अक के फूल जाकर बनेंगे, बाब तो बहुत अच्छी रिती समझा रहे हैं, तुम हीरे जैसा बनने का पुरुशार्द कर रहे हो, कोई तो सच्चा हीरा है, कोई काले जुनजार भी है, हर एक को अपना ख्याल करना चाहिए, हमको हीरे जैसा बनना है, अपने से पूछना है, हम हीरे जैसा बने है, अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद ब्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, धारना के लिए मुख्ये सार, पहली पॉइंट, देह अभिमान की कडियां, जंजीर काट, देही अभिमानी बनना है, सौल कॉंसिस रहने का संसकार डालना है, दूसरी पॉइंट, स सर्विस का बहुत शोक रखना है, बाप समान पतित से पावन बनाने की सेवा करनी है, सच्चा हीरा बनना है, वर्दान, कर्म करते हुए न्यारी और प्यारी अवस्था में रहे, हलके पन की अनुभूती करने वाले कर्मातीत भव, कर्म करते हुए न्यारी और प्यारी अवस्था में रहे, हलके पन की अनुभूती करने वाले कर्मातीत भव, कर्मातीत अर्थात, न्यारा और प्यारा, कर्म किया और करने के बाद ऐसा अनुभव हो, जैसे कुछ किया ही नहीं, कराने वाले ने करा लिया, ऐसी स्थिती का अ हलकापन रहेगा कर्म करते तन का भी हलकापन मन की स्थिती में भी हलकापन जितना ही कारे बढ़ता जाए उतना हलकापन भी बढ़ता जाए कर्म अपनी तरफ आकरशित ना करे मालिक होकर करमेंद्रियों से कर्म कराना और संकल्प में भी हलकेपन का अनुभो करना यही कर्मात स्लोगन सर्व प्राप्तियों से सदा सम्पन रहो तो सदा हरशित सदा सुखी और खुश नसीब बन जाएंगे सर्व प्राप्तियों से सदा संपन्न रहो तो सदा हरशित, सदा सुखी और खुश नसी बन जाएंगे मातेशुरी जी के अनमोल महवाक्य किस्मत बनाने वाला परमात्मा, किस्मत बिगाडने वाला खुद मनुष्य है अब यह तो हम जानते हैं कि मनुष्य आत्मा की किस्मत बनाने वाला कौन है और किस्मत बिगाडने वाला कौन है हम ऐसे नहीं कहेंगे कि किस्मत बनाने वाला बिगाडने वाला वही परमात्मा है बाकि यह जरूर है कि किस्मत को बनाने वाला परमात्मा है और किस्मत को बिगाडने वाला खुद मनुष्य है अब यह किस्मत बने कैसे और फिर गिरे कैसे इस पर समझाया जाता है मनुष्य जब अपने को जानते हैं और पवित्र बनते हैं तो फिर से वो बिगड़ी हुई तकदीर को बना लेते हैं अब जब हम बिगड़ी हुई तकदीर कहते हैं तो इससे साबित है कि कोई समय अपनी तकदीर बनी हुई थी जो फिर बिगड़ गई है अब वही फिर बिगड़ी तकदीर को परमात्मा खुद आकर बनाते है अब कोई कहे परमात्मा खुद तो निराकार है वो तकदीर को कैसे बनाएगा इस पर समझाया जाता है निराकार परमात्मा कैसे अपने साकार ब्रह्मातन दवारा अविनाशी नौलेस दवारा हमारी बि बाकि मनश्य आत्मा एक दो की तकदीर को नहीं जगा सकती हैं तकदीर को जगाने वाला एक ही परमात्मा है तभी तो उन्हों का यादगार मंदिर कायम है अच्छा लवलीन सिती का अनुभव करने के लिए आज का अभ्यास जिस समय जिस संबंद की आवशक्ता हो उसी से भगवान को अपना बना लो दिल से कहो मेरा बाबा और बाबा कहे मेरे बच्चे इसी संहे के सागर में समा जाओ इसके अंदर माया आ नहीं सकती अच्छा और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्यान होती ये एक बहुत संसकारितापूर्ण विडियो है जरूर देखें कोई भी मिस ना करे